स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने चैनल HatkePredictor में। तो आज हम बात करने वाले हैं Mumbai Indians versus Delhi Capitals का, जो अभी थोड़ी देर में मतलब साढ़े सात बजे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो थोड़ा जल्दी बात कर लेते हैं। इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ pitch report, head to head matches report, सारे प्लेयर्स का वेन्यू स्कोर्स, मतलब अलग अलग ग्राउंड्स पे जो जो इन्होंने स्कोर किया फर्स्ट इनिंग्स और सेकंड इनिंग्स में वो, और यहाँ पे जितना विकेट गिरा है उसका प्लस प्लेयर बैटल्स का। टोटल एवरेज स्कोर वेन्यू पे और अगेंस्ट हेड टू हेड का इसमें इंक्लूडेड नहीं है, लेकिन दूसरा कुछ सारा अपडेट आपको मिल जाएगा जिससे कि आपको पूरी पूरी मदद मिल सकती है। वेन्यू अबू धाबी में मैच खेला जाएगा। यहाँ पे जो प्लेयर टाइमिंग अच्छा करता है, जैसे कि रोहित शर्मा वगैरह बॉल पे टाइम अच्छा करते हैं, तो वो यहाँ पे अच्छा परफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं। और स्पिनर्स यहाँ पे रोल में आ सकते हैं, खासकर सेकेंड इनिंग्स में, फर्स्ट इनिंग्स में नहीं, खासकर सेकेंड इनिंग्स में स्पिनर यहाँ पे रोल में आते हुए दिख सकते हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 150 टू 180 बन, बन सकता है। अगर मुंबई बैटिंग करेगी तो 180 प्लस भी यहाँ पे जा सकता है, क्योंकि इन्होंने ऑलरेडी दो बार यहाँ पे 180 प्लस स्कोर कर चुके हैं। तो यहाँ पे अगर टोटल मैचेस की बात करूँ तो 9 खेले गए, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने 6 जीता है और बैटिंग सेकंड ने 3 मैचेस यहाँ पे जीता हुआ है। हेड टू हेड में देखो टोटल मैचेस 24 खेले हैं, दोनों सेम है, 12-12, दो बारह मुंबई जीता है, 12 डीसी जीता है। और 21 मैचेस जो इंडिया में हुए थे उसमें मुंबई ने 12 जीता है और 9 डीसी ने जीता है। एक यूएई में हुआ था जिसमें डीसी ने वहाँ पे जीता हुआ था। थोड़ा डीसी के लिए एडवांटेज यहाँ पे है और इस बार DelhiCapitals का टीम भी स्ट्रांग है, तो देखकर चलेंगे कि क्या होगा। एमआई का एवरेज स्कोर है 165 का और डीसी का एवरेज स्कोर है 148 अगेंस्ट मुंबई इंडियंस। सबसे ज़्यादा रन एमआई से रोहित शर्मा ने किए हैं, डीसी से ऋषभ पंत ने किया है। और विकेट सबसे ज़्यादा बुमराह और मैक्लेंगन ने लिया है, डीसी से हर्षल पटेल ने लिया हुआ है। तो हर्षल पटेल थोड़ा अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं, तो इस मैच के लिए भी थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो देखो लास्ट 2019 में क्या हुआ था, 24 तारीख मार्च में खेला गया था, डीसी 213 पे 6 और मुंबई इंडियंस 176 पे ऑल आउट हो गई थी। तो डीसी ने ये मैच जीता था 37 रन से, जहां पे ऋषभ पंत ने 78 किया, कॉलिन इंग्रम को छोड़ दो, शिखर धवन ने 43 किया था। रबाडा और ईशांत शर्मा ने दो दो विकेट, तेवटिया और अक्षर पटेल ने एक एक विकेट, बाउल्ट और कीमो पॉल ने एक एक विकेट। अभी बाउल्ट जो है वो मुंबई इंडियंस से खेल रहे हैं, लास्ट सीजन इन्होंने दिल्ली से खेला हुआ था। सॉरी माफ़ करना एक मिनट। हाँ तो देखो मुंबई इंडियंस से क्या हुआ था, युवराज सिंह जो कि 53 किए थे, अभी इनको छोड़ दो तो कृणाल पांड्या ने 32, डीकॉक ने यहाँ पे 27 किया था। मैक्लेंगन ने 3 विकेट लिया, लेकिन मैक्लेंगन भी खेल नहीं रहे हैं तो इनको भी छोड़ देते हैं। हार्दिक पांड्या और जसप्रीत बुमराह ने एक एक विकेट, बेन कटिंग भी नहीं खेल रहे हैं तो बेन कटिंग का भी विकेट यहाँ से हटा देंगे। और यहाँ से हार्दिक पांड्या भी भैया बॉलिंग नहीं कर रहे हैं तो सिर्फ जसप्रीत बुमराह का एक विकेट यहाँ से कंसिडर होने वाला है। फिर एक मैच हुआ था 18 अप्रैल को, जहां पे मुंबई इंडियंस ने 168 किया 5 विकेट के नुकसान पे, जिसको डीसी चेस नहीं कर पाई थी 128 9 विकेट के नुकसान पे, जहां पे मुंबई ने 40 रन से मैच जीता हुआ था। तो यहाँ पे क्या हुआ था, डीसी ने 37 रन से जीता, यहाँ पे मुंबई ने 40 रन से जीता। तो दोनों के बीच में बहुत तगड़ा मुकाबला हुआ था दोनों मैचेस में।
यहाँ से कृणाल पांड्या 37, डिकॉक 35, हार्दिक पांड्या 32 और रोहित शर्मा 30, इतने रन इन्होंने किए थे। और विकेट सेक्शंस में राहुल चाहर ने तीन लिया, जसप्रीत बुमराह ने दो, कृणाल और हार्दिक दोनों पांड्या ब्रदर्स ने एक एक विकेट और लसित मलिंगा ने एक विकेट। लसित मलिंगा को छोड़ दो तो इन सबको कंसिडर कर सकते हैं एक्सेप्ट हार्दिक पांड्या जो कि बॉलिंग नहीं कर रहे हैं और अभी ड्रीम इलेवन में या बैटिंग सेक्शन पे मिल रहे हैं। यहाँ से दिल्ली से परफॉर्मेंस किसने किया था? शिखर धवन ने 35, अक्षर पटेल 26, पृथ्वी शाह ने 20 रन, रबड़ा ने दो विकेट लिया, अमित मिश्रा और अक्षर पटेल ने एक एक विकेट यहाँ से लिया हुआ था। ठीक है, ये हो गया इनका head to head matches last year का। तो चलो अभी देख लेते हैं अबू धाबी में टोटल कितने मैचेस हुए हैं। टोटल यहाँ पे देखो नौ मैचेस हुआ है, नौ में से चार यहाँ पे ऑलरेडी मुंबई इंडियंस खेल चुकी है। तो अभी ये जो मैच खेल रहे हैं ये फिफ्थ मैच है सेम वेन्यू पे मुंबई इंडियंस का। तो जितना पिच मुंबई इंडियंस जानती है उतना पिच यहाँ पे डीसी नहीं जानती, क्योंकि डीसी यहाँ पे एक ही मैच खेल पाई है। तो advantage according to pitch report Mumbai Indians को रहेगा, डीसी को नहीं रहेगा। तो वो ध्यान में रख के चलना कि मुंबई इंडियंस यहाँ पे कुछ चेंजेस और लास्ट का जो भी रिकॉर्ड्स है पिच का वो देखते हुए आप अपना टीम बनाओ। तो यहाँ पे देखो विकेट सेक्शन ये इंपॉर्टेंट रहेगा। फास्ट को अभी तक टोटल 63 विकेट्स मिला और स्पिन को 31 विकेट्स मिला है। फर्स्ट इनिंग्स में फास्ट को 29, स्पिन को 16 और सेकेंड इनिंग्स में फास्ट को 37, स्पिन को 17 विकेट्स मिला है। यहाँ पे कौन रहे थे? लेग ब्रेक दोनों इनिंग्स में आपके लिए इंपॉर्टेंट है, 12-12 विकेट निकाल के बैठे हैं लेग ब्रेक बॉलर्स। और right arm off break bowler second innings में तीन wicket, left arm orthodox second innings में दो, फर्स्ट इनिंग्स में दो और राइट आर्म ऑफ ब्रेक भी फर्स्ट इनिंग्स में दो विकेट। तो इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो रहा है लेग लेग ब्रेक बॉलर्स, मतलब जो लेग स्पिनर्स हैं वो हमारे लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो रहे हैं। तो चलो अभी बात कर लेते हैं मुंबई इंडियंस के प्रोबेबल इलेवन की। इनमें मुझे कोई चेंजेस ज़्यादातर होने से मतलब चेंजेस नहीं होगा। एक हो सकता है राहुल चाहर की जगह अगर ऑफ स्पिनर टीम प्रीफर करेगी तो जयंत यादव को इसमें लाया जा सकता है। Rohit Sharma, Quinton de Kock, Surya Kumar Yadav, Ishan Kishan, Hardik Pandya, Kieron Pollard, Krunal Pandya, James Pattinson, Rahul Chahar या फिर जयंत यादव और ट्रेंट बोल्ट और जसप्रीत बुमराह, यही आपको खेलते हुए दिखेंगे। अब यहाँ पे सिर्फ अबू धाबी पे हम कंसंट्रेट करेंगे क्योंकि अबू धाबी में मैच होने वाला है। देखो डिकॉक इनका टोटल यहाँ पे छः मैचेस में जो परफॉर्मेंस है वो यहाँ पे दिया हुआ है और सेपरेट इनका जो जो पिचर्स में इन्होंने कितना कितना रन और कौन सी बैटिंग पे, फर्स्ट बैटिंग में या सेकंड बैटिंग में यहाँ पे किया हुआ है। तो फर्स्ट बैटिंग सारे जो चार मैचेस मुंबई इंडियंस ने यहाँ पे खेला उसमें सारों में फर्स्ट बैटिंग ही की है, सेकंड बैटिंग अभी तक की नहीं है। तो फर्स्ट बैटिंग कंसिडर करके चलेंगे यहाँ पे। डिकॉक का 33, 1, 0, 23। डिकॉक एक बात बता दूं आपको, चेस करते समय अच्छा रहता है, सेकेंड इनिंग्स में आपको अच्छा करते हुए दिखेगा जितना कि फर्स्ट इनिंग्स में। यहाँ पे एक मैच में दुबई में आउट हो गया था 14 पे, लेकिन शारजा में वही शारजा बैटिंग ट्रैक था, वहाँ पे फर्स्ट बैटिंग करते हुए 67 भी किया था। तो ज़्यादा प्रेफरेंस देना अगर चेस कर रहा है तो, क्योंकि सेकेंड इनिंग्स में बहुत अच्छा परफॉर्म करता है क्विंटन डिकॉक, जैसे मैंने ऑब्जर्व किया हुआ है।
तो अभी यहाँ से रोहित शर्मा की अगर बात करें तो दो पारी जो बड़ी खेली थी वो अभी धाबू अबू धाबी में ही खेली थी, सेवेंटी, एटी, थर्टी फाइव। बाकी एक मैच में बारह किया था और यहाँ पे जो दो मैच में फ्लॉप गए थे वो दूसरे पिचेस में था। तो इस पिच में रोहित शर्मा को आप कैप्टन करके चल सकते हो, फिर से आपको बड़ा करते हुए यहाँ पे दिख सकते हैं। सूर्या कुमार यादव की बात करूँ तो इनका भी जो दो बड़ा स्कोर था वो अबू धाबी में ही हुआ था, 47 और 79 का। वही ईशान किशन की अगर बात करूँ तो यहाँ पे बिल्कुल फ्लॉप गए थे, दो मैचेस में खेले नहीं थे, जहाँ पे यहाँ के इनका मैचेस जब हो रहा था तो खेले नहीं थे, एक में अट्ठाईस किया, एक में डकआउट हो गए। और जो 99 की पारी इन्होंने खेली थी वो दुबई में था। वही हार्दिक पांड्या की बात करूँ तो दो थर्टी का स्कोर है यहाँ पे, एक एटीन का, एक फोर्टीन का, इसी पिच पे। वही करण पोलार्ड आपको एक में अठारह, एक में तेरह रन not out plus एक विकेट, एक में बैटिंग मिली थी भैया हार्दिक पांड्या और करण पोलार्ड ने अच्छा यहाँ पे परफॉर्म किया था, फोर्टी सेवन not out थे और एक मैच में बैटिंग नहीं मिली जिसमें एक विकेट इन्होंने लिया हुआ था और वो यहाँ पे है। लास्ट मैच इनका जो हुआ था उसमें इनको बैटिंग नहीं मिली थी। वही कृणाल पांड्या की बात करूँ तो एक एक विकेट निकाल के बैठे हैं, एक ही मैच में इनको विकेट नहीं मिला, लेकिन हर मैच में एक एक विकेट आप देख सकते हो, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट। इसको बल्ले से तो उतना कुछ नहीं है लेकिन गेंदबाजी से थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। जेम्स पैटिंसन का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट इसी पिच पे। सेकंड बॉलिंग कर रहे थे जेम्स पैटिंसन, याद रखना अगर फर्स्ट बॉलिंग करेंगे तो कैसा परफॉर्मेंस रहेगा वो आज ही हमें देखने को मिल सकता है, लेकिन ये सिनेरियो हम सेवेंटी परसेंट कंसिडर करके चल सकते हैं कि अच्छा परफॉर्मेंस मुंबई इंडियंस यहाँ पे कर सकती है। राहुल चाहर एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, फिर एक विकेट, तो राहुल चाहर भी यहाँ पे विकेट सेक्शंस में मौजूद हैं। ट्रेंट बोल्ट भी आपको यहाँ पे अच्छा करते हुए दिखे हैं, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट। आप अगर आपको स्पिनर प्रीफर करना है तो आप राहुल चाहर कर सकते हो। पेसर्स में आपके पास ऑप्शन है, बोल्ट है, बुमराह है, प्लस जेम्स पैटिंसन का ऑप्शन यहाँ पे है। आप, आप ये तीनों को लेकर जाना है तो राहुल चाहर को ड्रॉप करके इन तीनों को ले सकते हो, क्योंकि अगर आप सोच रहे हो कि दिल्ली ऑल आउट होगी यहाँ पे तो आप इनके बॉलर्स कवर कर सकते हो। वही अगर जसप्रीत बुमराह की बात करूँ तो दो विकेट, दो विकेट, चार विकेट, पहले मैच में एक विकेट। तो जसप्रीत बुमराह भी यहाँ पे अच्छा परफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं। लास्ट मैच में जसप्रीत बुमराह ने चार विकेट भी लिया था इसी मैदान पे। तो चलो बात कर लेते हैं DelhiCapitals की। DelhiCapitals में मुझे कोई चेंजेस लग नहीं रहा होगा और यहाँ से डेथ में आपको बॉलिंग करते हुए रबड़ा और नॉर्टजे या फिर हर्षल पटेल आपको डेथ में दिख सकते हैं। इनका टीम ऑलमोस्ट सेम होने वाला है क्योंकि ये चेंजेस कुछ ज़्यादा करने वाले नहीं है और मुझे लग भी नहीं रहा कि कोई चेंजेस यहाँ से होगा। शिखर धवन अबू धाबी में एक ही मैच किया है जिसमें सेकंड इनका बैटिंग था, मतलब फर्स्ट बैटिंग नहीं था, सेकंड बैटिंग एक ही मैच इन्होंने यहाँ पे खेला हुआ है, तो उसी मैच को हम कंसिडर करके चलेंगे। थर्टी फोर किया था इस मैच पे। देखो सेकंड बैटिंग यहाँ पे है ना थोड़ा टफ रहता है बैटिंग करने के लिए, तो वो ध्यान में रख के चलना। अगर फर्स्ट बैटिंग आ जाए तो शिखर धवन आपको बड़ा स्कोर करते हुए दिख सकते हैं। पृथ्वी शॉ फ्लॉप रहे थे, दो रन पे आउट हो गए।
वही श्रेयस अय्यर भी सत्रह रन पे आउट हो गए थे। ऋषभ पंत ने थोड़ा अच्छा खेला था, 28 रन स्कोर किया था इसी ग्राउंड पे। वही शिमरॉन हेटमेयर की बात करूँ तो इन्होंने भी अच्छा किया था, 21 स्कोर किया था यहाँ पे। और लास्ट मैच में भैया 45 करके आ रहा है बंदा, तो थोड़ा ध्यान रखना, ऊपर भी आ सकता है मार्कस स्टोइनिस के। मार्कस स्टोइनिस ने 11 रन किया, जीरो विकेट इस ग्राउंड पे, लेकिन दो फिफ्टीज लगा चुका है इसी आईपीएल में, ध्यान रख के चलना। और दोनों फिफ्टीज आई है दुबई ग्राउंड पे, 53 प्लस दो विकेट एक मैच में, एक मैच में 53। और वो फर्स्ट बैटिंग करते समय मार्कस स्टोइनिस आपको जब फर्स्ट बैटिंग करेगी दिल्ली तो मार्कस स्टोइनिस इंपॉर्टेंट है, जब सेकंड बैटिंग करेगी तो आप चाहो तो ड्रॉप करके रिस्क ले सकते हो, क्योंकि दुनिया इनके साथ जा रही है। सेकंड बैटिंग अगर दिल्ली कर रही है, चेस कर रही है, तो आप मार्कस स्टोइनिस को ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन फर्स्ट बैटिंग में मत करना, बहुत बड़ा रिस्क हो जाएगा। अक्षर पटेल की अगर बात करूं तो दुबई में पाँच रन किया था, जीरो विकेट, लेकिन अक्षर पटेल का इकोनॉमिकल बॉलिंग रहा है सारे मैचेस में, ज़्यादा रन्स नहीं दे रहा है, एक विकेट आपको लेते हुए दिख सकता है इस पिच पे भी। वही अगर कागिसो रबड़ा की बात करूँ तो देखो रबड़ा पंद्रह रन यहाँ पे स्कोर किया था और दो विकेट भी निकाल के बैठा था। दुबई में रबड़ा ने ज़्यादा विकेट्स लिए हैं, तीन मैचेस में टोटल नौ विकेट्स दुबई में लिए हैं और दो विकेट इसने अबू धाबी में लिए हैं और बाकी के जो चार विकेट्स हैं वो शारजाह में लिए हैं। लेकिन रबड़ा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, रबड़ा को हम ड्रॉप कर ही नहीं सकते। डेथ बॉलर्स को ड्रॉप करना बहुत बड़ा रिस्क होता है, इसीलिए बोल रहा हूँ रबड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। और बॉलिंग भी बहुत अच्छी कर रहा है, फॉर्म में भी है। रविचंद्रन अश्विन की बात करूँ तो अबू धाबी में जो मैच हुआ था उसमें रविचंद्रन अश्विन ने खेला नहीं था। आप चाहो तो लेकर चल सकते हो रविचंद्रन अश्विन को, अगर सेकेंड बॉलिंग कर रहा है तो आपके लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। वही एनरिच नॉर्टजे, नॉर्जिया का थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस रहा है दुबई में, दो दो विकेट निकाला है और शारजाह में भी अच्छा परफॉर्मेंस है, लेकिन अबू धाबी में विकेट नहीं निकाल पाया था। आप चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो एनरिच नॉर्टजे को। हर्षल पटेल की बात करूं तो इन्होंने खेला नहीं था यहाँ पे, इस ग्राउंड पे जब मैच हुआ था तो इन्होंने खेला नहीं था। और बाकी तीन मैचेस इन्होंने खेला है जिसमें दुबई में ज़ीरो विकेट था, लेकिन शारजाह में दो विकेट और एक विकेट निकाल के बैठा था शारजाह में। तो अबू धाबी का पिच का कंसिडरेशन आज ही पता चलेगा कि हर्षल पटेल कैसा परफॉर्म कर सकता है, लेकिन ये आपको बैटिंग से जरूर पॉइंट दे सकता है। इनको ऊपर भेजा गया था लास्ट मैच में, तो इस मैच में भी एक्सपेक्टेड है कि ऊपर बैटिंग करते हुए दिख जाएगा। और ये जो डोमेस्टिक मैचेस रणजी ट्रॉफी में खेलते हैं हर्षल पटेल, तो वहाँ पे ऊपर ही बैटिंग करते हुए दिखते हैं, तो यहाँ पे भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मिडिल ऑर्डर में बैटिंग कर सकते हैं। तो चलो जल्दी बात कर लेते हैं प्लेयर वर्सेस प्लेयर बैटल की। शिखर धवन किसी से परेशान नहीं है, किसी ने इनको ज़्यादा परेशान नहीं किया, सिर्फ राहुल चाहर को सात बॉल में दस रन एक बार आउट हुए हैं। पृथ्वी शाह थोड़ा परेशान है राहुल चाहर से, छः बॉल चार रन एक विकेट। बुमराह को विकेट नहीं दिया है, छः बॉल्स में सात रन स्कोर किया हुआ है। श्रेयस अय्यर भी मुझे किसी के सामने परेशान हुए हुए नहीं दिखे, सिर्फ राहुल चाहर इनको यहाँ पे भी तंग करते हुए दिखे हैं। राहुल चाहर का आपको नाम हर जगह दिख रहा है, राहुल चाहर, राहुल चाहर, राहुल चाहर। वही ऋषभ पंत की अगर बात करूँ तो कृणाल पांड्या के सामने थोड़ा स्ट्रगल है, सत्रह बॉल बीस रन दो बार आउट हो चुके हैं। और जसप्रीत बुमराह के सामने बहुत बड़ा स्ट्रगल है भैया, पच्चीस बॉल में छब्बीस रन चार बार आउट हो चुके हैं। मार्कस स्टोइनिस की बात करूँ तो बुमराह को एक बार आउट बारह बॉल में, हार्दिक पांड्या और ट्रेंट बोल्ट के सामने इनका स्ट्रगल मुझे लगा नहीं।
वही Mumbai Indian batsman versus DC bowlers की बात करूं तो क्विंटन डिकॉक को अश्विन परेशान कर सकते हैं, बाकी तो कोई किसी के सामने इनका स्ट्रगल नहीं है। क्यों और रोहित शर्मा, इनका भी कोई किसी के सामने मुझे स्ट्रगल लगा नहीं, क्योंकि एक एक ही बार इन्होंने इनका विकेट लिया हुआ है। रबाडा ने पांच बॉल में एक बार लिया है, तो थोड़ा देखकर चलना, opening bowler plus opening batsman है रबाडा, यहाँ पे रोहित शर्मा की विकेट ले सकता है। सूर्या कुमार यादव की बात करूँ तो रबाडा ने इसको तंग किया है, सात बॉल में आठ रन एक विकेट, लेकिन अक्षर पटेल के सामने स्ट्रगल नहीं है। तीस बॉल में ट्वेंटी टू रन मतलब रने बॉल किया लेकिन विकेट नहीं दिया है। ईशान किशन ने भी विकेट नहीं दिया अक्षर पटेल को, तेरह बॉल में अठारह रन किया है और अश्विन को बारह बॉल में बारह रन किया है। कैरन पोलार्ड की बात करूँ तो Keemo Paul thirty seven ball fifty four run एक बार आउट हो चुके हैं, लेकिन कीमो पॉल यहाँ पे खेल नहीं रहे तो इनको छोड़ दो। रविचंद्रन अश्विन को 42 बॉल्स में तीन बार आउट, अक्षर पटेल को 27 बॉल्स में 40 रन एक बार आउट और रबाडा के सामने स्ट्रगल है थोड़ा सा, 11 बॉल में 10 रन जीरो विकेट, लेकिन विकेट नहीं दिए हैं वहाँ पे। वही हार्दिक पांड्या रविचंद्रन अश्विन के सामने कोई स्ट्रगल नहीं, नौ बॉल में दस रन जीरो विकेट। अक्षर पटेल के सामने सात बॉल में दस रन एक बार आउट हो चुके हैं, थोड़ा गड़बड़ा जाते हैं अक्षर पटेल के सामने। रबाडा के सामने भी थोड़ा मुश्किल ये फेस करते हैं, सोलह बॉल में अठारह रन किया है, एक बार आउट हो चुके हैं। ग्रैंड लीग पिक्स आज मेरे लिए स्पेशल रहेगा शिखर धवन और ऋषभ पंत, और इनको बहुत लोग ड्रॉप भी कर रहे हैं। आप इनको ग्रैंड लीग में जरूर कैप्टन वाइस कैप्टन करके देख लेना, कुछ बड़ा आपको जितवा सकते हैं अगर चल गए तो। क्विंटन डिकॉक अगर चेस कर रही है मुंबई इंडियंस तो आप कैप्टन कर सकते हो, ग्रैंड लीग हो या स्मॉल लीग हो। हार्दिक पांड्या और जसप्रीत बुमराह मेरे लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है इस मैच के लिए। बॉलिंग सेक्शन से अगर बात करूँ तो बुमराह, पैटिंसन और रबाडा, इन तीनों में से आप कैप्टन वाइस कैप्टन किसी को भी करके चल सकते हो। पैटिंसन मुझे आज लग रहा है कि दो टू या टू प्लस विकेट्स आपको लेते हुए दिख सकता है। Small league common captain vice captain सब बना रहे हैं रोहित शर्मा, श्रेयस अय्यर, मार्कस स्टोइनिस को। आप इन तीनों को प्रीफर कर सकते हो, शिखर धवन, पृथ्वी शाह, सूर्य कुमार यादव। अगर रिस्क लेना चाहते हो तो पंत को भी आप बना के चल सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा है तो लाइक कर देना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।